हेलो बच्चों, मैं आप लोगों के लिए एक trick लेकर के आया हूँ कि जैसे आप लोग जानते हो कि आपका बोर्ड एग्ज़ाम आ गया है 10th और 12th का और फरवरी महीने से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो जो बच्चे टेंशन में हैं या उनका सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है, उन बच्चों के लिए मैं एक आ, ऐसा trick लाया हूँ जिससे वो एग्ज़ाम को आसानी से पास कर जाए। जैसे कि अगर बहुत सारे बच्चे होंगे जो आ, अभी आकर के एक दो महीने पहले अपने अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन स्टार्ट किए होंगे, तो उनको ज़्यादातर चीज़ें समझ में नहीं आ रही होंगी। तो उन सब बच्चों के लिए और स्पेशली सभी बच्चों के लिए मैं एक ऐसा trick लेके आया हूँ जिससे वो एग्ज़ाम में लास्ट के 10-15 दिन पढ़ लेंगे तो आसानी से 60 percent, sixty, seventy percent, eighty percent तक मार्क्स लेके आएँगे। मैं इस बात की गारंटी नहीं देता हूँ कि आप 100% लेकर ही आओगे। 100% तो वही बच्चे लेकर आएँगे जिन्होंने पूरे साल मेहनत किया है। लेकिन जो बच्चे आ, आ, अपने एग्ज़ाम में पास होना चाहते हैं, 60% 70% लाते हैं, तो मैं इस trick से ऐसे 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 तरीके बताऊँगा जिससे आप अपने एग्ज़ाम में 100% पास हो जाओगे। तो इस trick में करना क्या है बच्चों, कि जैसे आप क्या करते हैं, एग्ज़ाम देने के लिए जा रहे हो तो एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है, तो पहले तो जो क्वेश्चन आपको आ रहे हैं उनको अपना लिख दो, ठीक है, one by one, one by one, one by one लिख लिख दो। उसके बाद आप क्या करो कि जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे हैं उन क्वेश्चन को आप क्वेश्चन पेपर में लिखो और उसके बदले जो आंसर है, आंसर अगर नहीं आ रहा है तो क्या करो, जो आप घर से पढ़ के गए हो उन उस उस आंसर को लिख दो। जैसे मान लो मैथ में कोई क्वेश्चन आ गया कि आपको इसका एरिया और पेरीमीटर नहीं आ, निकालना है, तो एरिया पेरीमीटर आप मान लो सर्कल का पूछा हुआ है, लेकिन आप रेक्टेंगल का जानते हो या या स्क्वायर का जानते होगे, ठीक है, या तो वर्ग का जानते होगे या तो पर आप उसका आयत का जानते होंगे, किसी का कुछ तो जानते होगे, उस चीज़ को लिख लेना। बस आपको स्पेशली इन चीज़ों पर ध्यान रखना है कि आपको एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, मतलब कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। आपको उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी चीज़ें आती हैं उस चीज़ को आप उसमें एग्जाम में लिखोगे। मान लीजिए हिंदी में आप देने जा रहे हो, हिंदी में आपने आ, किसी किसी राइटर्स की जीवनी वगैरह तैयार किए हो और उसका नहीं आया, तो इसका मतलब मान लीजिए आपने प्रेमचंद का पढ़ा हुआ है, आ गया जयशंकर प्रसाद का, तो आपने प्रेमचंद के बारे में पढ़ा है ना, तो सारी चीज़ें आप जयशंकर प्रसाद के बारे में ही लिख दो, सारी चीज़ों को मेंशन कर दो उसी में। एग्जामिनर बस ये देखना चाहता है कि बच्चा लिखा हुआ है या नहीं लिखा हुआ है। अगर आपकी कॉपी आपको अगर आप एज it is question पूरा छोड़ करके चले आओगे तो एग्जामिनर क्या करेगा, आपको कोई मार्क्स ही नहीं देगा, कोई मार्क्स नहीं देगा। लेकिन अगर आप कॉपी को ऐसे तरीके से बनाओ जिससे क्या करे एग्जामिनर आपको मार्क्स दे, तो इसमें क्या होना चाहिए, आपकी कॉपी में ये सारी चीज़ें लिखी होनी चाहिए, ठीक है।
तो बच्चों ये ऐसी ट्रिक है जिसमें आप एग्जाम में क्या कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट पास हो सकते हो। मैं उन बच्चों के लिए बता रहा हूँ जो बच्चे इस टाइम पर बहुत ज़्यादा घबरा गए होंगे क्योंकि उनका एग्जाम आ गया है। सो बच्चों और, और दूसरी ट्रिक ये मैं बताना चाहूँगा कि आप क्या करना, जो क्वेश्चन आपको अच्छे से आ रहे हैं उसको पहले पेज पे करना, जो ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन है उसको पहले पेज पे करना और साफ साफ करना। इससे क्या होगा, एग्जामिनर को लगेगा कि नहीं बच्चा अच्छा है, ये अच्छा लिख रहा है। और बाकी में जो नहीं आता है, हमने बता दिया है आपको कि एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, और जो क्वेश्चन आपको पेपर में आया है वो नहीं आ रहा है, उस क्वेश्चन को लिख दो और उसका आंसर जो आप घर पे पढ़ के गए हो, कुछ तो पढ़े होगे, कुछ तो हिंदी में पढ़े होगे, कुछ तो मैथ में पढ़े होगे, कुछ तो इंग्लिश में पढ़े होगे, तो उस चीज़ को आप उसमें लिख देना, भले ही वो उस क्वेश्चन से रिलेटेड ना हो, आंसर भले ही आपका उस क्वेश्चन से रिलेटेड ना हो, लेकिन उस, उसके, उसको छोड़ना नहीं है, आप लिख दो, जो चीज़ पढ़ के आए हो आप उसको लिख दोगे, आपको मार्क्स मिलेंगे ही मिलेंगे। इस ट्रिक से आ, आ, आप अपने एग्जाम को 10th और 12th को बहुत ही आसानी से पास कर जाओगे। मेरा ये पर्सनली मैंने बहुत सारे स्टूडेंटों को सजेस्ट किया और उन्होंने सेवेंटी परसेंट, एट्टी परसेंट मार्क्स भी लाए हुए हैं। हालाँकि वो अपना, अपना भी पढ़े थे उसमें, लेकिन ये जो ट्रिक थी उस क्वेश्चन न छोड़ने की और उस क्वेश्चन के बदले में दूसरा अपना आंसर लिखने की, ये जो ट्रिक है ये सभी बच्चों ने अप्लाई करके ये बहुत सारे एग्जाम को पास किया है। तो इस ट्रिक को आप अप्लाई करके आप भी पास हो सकते हो और इस एग्जाम के लिए आपको बहुत सारी बहुत सारी शुभकामनाएँ। Thank you, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.